तो एक नया करिंट अफेर बाल शरम और विश्व दिवस के बारे में तो जैसा कि हम जानते हैं कि जो विश्व दिवस है वो बाल शरम के खिलाफ मनाया जाता है वर्ल्ड डे के रूप में तो इसको हम WDACL भी बोलते हैं मतलब World Day Against Child Labour, CL का मतलब Child Labour तो इसमें कौन-कौन सी BODYS involved हैं तो इसमें एक तो हमारा UN involved है और International Labour Organization, ILO International Labour Organization ये दोनों involved हैं यही दोनों इसका take care करती हैं और ये जो 2002 में सबसे पहली बार launch हुआ था क्यों launch लाँच लिए गया था इसको? In order to fight against Child Labour मतलब जो Child Labour है, Child Labour का मतलब है कि जो बच्चे हैं जिनके उपर मांसिक और शारिक तनावदे करके उनसे forcefully काम करवाय जाता है कम उमर में तो मतलब उनका freedom और उनकी तमाम चीज़ें पूरी नहीं हो पाती हैं उनका स्वास्त और उनकी पढ़ाई लिखाई इस वज़े से इसको launch किया गया था आज के दिन को ताकि इसका main motto ये था इसका main objective ये था कि awareness about the harmful mental and physical problems mental मतलब मांसिक और physical मतलब शारिक जो समस्याएं होती हैं जो कि children जो कि बच्चे face कर रहे हैं child labor के दौरान तो उस चीज के लिए awareness फैराने के लिए ही world day को माना गया है ठीक है और ये होता है 12 जून को ये important है ध्यान दीजेगा 12 जून ठीक है मिलते हैं अगले वीडियो में